विक्रम वेधा के विरोत पर बोले सैफ अली खान फिल्म रिलीस से पहले राम नाम पर छिडी बहस वाइरल हो रहा सालों पुराना वीडियो बॉलवूड के मशूर एक्टर सैफ अली खान इन दिनों अपनी आने वाल फिल्म विक्रम वेधा को लेकर चर्चा में बने हुए हैं जैसे जैसे फिल्म रिलीस के दिन नजदीक आ रहे हैं सैफ की मुश्किले बढ़ती जा रही है इन दिनों एक्टर का एक पुराना वीडियो सामने आ रहा है जिसमें वो राम का नाम लेते नज़र आ रहे हैं और इसी वीडियो की वजह से अब उनके खिलाब विवाद हो उठा है और अब उनकी अपकमिंग फिल्म पर बॉइकॉट ट्रेंड नाम की मुसिबत के बादल मंडरा रहे हैं इस वाइरल हो रहे वीडियो में साफ अली खान ने बताया कि वो अपने बेटे का नाम राम क्यों नहीं रख सकते और यही वज़ा है कि वो इन दिनों चर्चा में आ गए है इतना ही नहीं सैफ अली खान ने विकरम वेधा के बॉइकॉट पर भी रियक्शन दिया है दरसल एक इंटरव्यू में सैफ अपने बेटे तैमूर के बारे में बात करते हुए दिखाई दे रहे है वीडियो में सैफ कहते हुए दिखाई दे रहे है कि मैं इंटरनेशनल नाम चाहता था मैं अपने बेटे का नाम अलेक्जेंडर या राम नहीं रख सकता था तो सोचा क्यों ना एक अच्छा मुस्लिम नाम रखूं। उरों ने आगे कहा क्यों मीट करता हूं कि उसे सेकुलर वेल्यूस के साथ बढ़ा करूंगा ताकि एक दूसरे का सम्मान करे। वही सेफ अलिखान ने फिल्म के प्रचार के दौरान फिल्म का विरोध करने वालों के खिलाब तंच की रूप में कहा। मैं वाम पंथी हूं लेकिन मुझे आज ऐसा नहीं कहना चाहिए। सोशल मीडिया पर एक्टर के बयान के बाद जंता की क्या प्रतिक्रिया है आईए आपको बताते हैं। कमलकान श्रीमाली नाम की ट्विटर यूजर ने लिखा जितना कहा फिल्म की पिटाई के लिए काफी है बिगडे नवाब सहाब। एक और शक्स ने संबन में कहा पिटी तो प्रित्वी राज धाकड और भी बहुत सी है। एक और शक्स ने एक्टर के बयान पर कहा सही खेल गया प्रमोशन तगड़ा होगा अब। एक भाई ने दावा किया कि फिल्म एडवांस बुकिंग में फ्लॉप है, मातर 15 लाग की बुकिंग हुई है। वीडियो को लाइक और शेर करें। बैल आइकन बटन जरू ट्रेस करें ताकि बॉलिवोट गलियारों से जुड़ी हर जरूरी अपडेट आप तक पहुशती रहे।